और अगर आप हरीश रावत से बात कर पाए, उन तक आप फिर से पहुंच पाए, तो उनसे जरा सवाल कीजिए 2013 को लेकर।
जी बिल्कुल, निश्चित तौर पर जी देखिए पूरी तरीके से जो माहौल है, क्योंकि कांग्रेस के जो तमाम कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, वो यहाँ पर पहुँच चुके हैं। सचिवालय गेट के बाहर ये प्रदर्शन रखा हुआ था, लेकिन पुलिस ने बैरिकेटिंग लगाकर सचिवालय से करीब 150 मीटर पहले ही तमाम लोगों को रोक दिया है। और ख़ुद यहाँ पर जो है हरीश रावत बैठे हुए हैं और उनके साथ गणेश गोदियाल हैं। और सीधे तौर पर अभी उन्होंने कहा ABP Ganga के साथ कि अभी ये सिर्फ सांकेतिक है, 6 से 7 दिन बाद पूरे प्रदेश में इस तरीके के आंदोलन किए जाएंगे।
जी
तो हरीश रावत यहाँ पर बैठे हैं। अभी कुछ समय पहले हमने उनसे मुलाकात, उनसे बातचीत की थी, बातचीत में उन्होंने हमारे साथ कहा है ये तमाम चीज़ें।
जी, रवि, Suryakant Dhasmana भी वहां पर मौजूद है, जरा उनसे सवाल कीजिए, Suryakant Dhasmana से बात कीजिए।
और भी लोग यहाँ पर मौजूद हैं, उन लोगों से जी जी बिल्कुल, Suryakant Dhasmana मौजूद हैं, प्रदेश उपाध्यक्ष हैं, सीनियर लीडर हैं कांग्रेस के। धस्माना जी, अभी आप लोगों को पहले रोक दिया गया है आज, अभी जो धरातल पर आपने आरोप लगाए हैं कि स्थिति ठीक नहीं है जहां आपदा आई है।
हमारे नेता फील्ड में जाकर के, नेता प्रतिपक्ष प्रीतम सिंह जी ने, प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल ने, हमारे पूर्व मुख्यमंत्री हरीश रावत ने फील्ड में जाकर के लोगों की स्थिति देखी है, लोगों के खून के आंसू देखे हैं, लोगों की चीखें सुनी है, रुदन सुना है और लोग इतना परेशान हैं, सरकार कहीं नजर नहीं आ रही है। केवल औपचारिकता और अखबारों में आप विज्ञापन दे रहे हैं, उससे काम नहीं चलने वाला। राज्य के लिए अभी तक केंद्र सरकार को पैकेज घोषित कर देना चाहिए था। 7,500 करोड़ रुपए का पैकेज तत्काल बाद 2013 के डॉक्टर मनमोहन सिंह जी ने सोनिया जी के कहने पर घोषित किया था।
जी रवि, मैं लौटती हूं आपके पास। एक तरफ कांग्रेस का प्रदर्शन चल रहा है, उपवास चल रहा है, तो वहीं इस वक्त हमारे साथ बीजेपी का पक्ष रखने के लिए देवेंद्र भसीन जी मौजूद हैं हमारे साथ। देवेंद्र जी, बहुत स्वागत है आपका ABP Ganga पर।
हेलो
देवेंद्र जी, आपको आवाज मिल रही है?
जी, आपकी आवाज आ रही है?
जी, सवाल ये है आपसे कि आज कांग्रेस की तरफ से उपवास रखकर विरोध किया जा रहा है, आपके कामकाज पर सवाल है। आपदा प्रभावित क्षेत्रों में जिस तरीके के काम होने चाहिए आप लोगों ने नहीं किए, उस तरीके की व्यवस्थाएं नहीं हुई और उसी को लेकर आज ये विरोध हो रहा है। सचिवालय कूच करने की कोशिश, लेकिन पुलिस की टीम ने अभी रोक दिया है। क्या आपकी प्रतिक्रिया होगी?
जी आज जी, आपदा आने के एक सप्ताह तक श्री हरीश रावत और कांग्रेस के सारे नेता अपने एसी रूम में बैठे हुए थे और एक व्यक्ति भी बाहर नहीं निकला। अब एक हफ्ते के बाद जब ये आपदा पर्यटन पर निकले हुए हैं और केवल और केवल एक काम कर रहे हैं, बयान कर रहे हैं, कोई योगदान नहीं कर रहे हैं, केवल बयान कर रहे हैं। और कांग्रेस की राजनीति की स्थिति ये बन गई है, उपवास करो, बयान करो, धरना करो, लेकिन कोई काम मत करो। ये उन्होंने कोरोना काल में भी किया, वर्तमान में भी किया।
जी
हमारे मुख्यमंत्री जी ग्राउंड जीरो पर हैं, हमारे सारा संगठन लगा हुआ है, उनको राहत पहुंचाई जा रही है। दिल्ली से भी 20,000 पैकेट आए। हमारा एक एक व्यक्ति काम पे लगा हुआ है, लेकिन इनको दिखाई नहीं देगा कि और राजनीति करते हैं और योगदान नहीं।
जी देवेंद्र जी, मैं लौटती हूं आपके पास। इस वक्त प्रदेश प्रवक्ता मदन कौशिक जी भी हमारे साथ मौजूद हैं। मदन कौशिक जी, बहुत स्वागत है आपका ABP Ganga पर।
जी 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 जी, मैं अध्यक्ष हूँ और वक्ता हमारे जो भसीन जी थे वो बोल रहे थे।
जी, प्रदेश अध्यक्ष मदन कौशिक जी हमारे साथ मौजूद हैं।
मैं
मदन कौशिक जी, सवाल आपसे इस बात को लेकर है कि कांग्रेस लगातार आप लोगों के कामकाज पर सवाल उठा रही है और कांग्रेस इस वक्त उपवास पर है, लेकिन क्या प्रतिक्रिया आपकी होगी, क्योंकि आपदा में आप लोगों ने बेहतर काम नहीं किया, मुआवजा राशि को लेकर सवाल है, लोगों को व्यवस्थाएं पहुंचाने को लेकर सवाल है, क्या प्रतिक्रिया आपकी होगी?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी की सरकार और संगठन दोनों ने हजारों लोगों को रेस्क्यू करके उनकी जान बचाने का काम किया है। हम लोगों ने जितना मुआवजा अनुमन्य था उससे अलग मुआवजा मुख्यमंत्री राहत कोष से जोड़कर हमने देने का काम किया है। हमारे संगठन के आधार पर भी दो बड़े केंद्र हमने कंट्रोल रूम बनाकर चलाए हैं। मैं खुद जब आपदा प्रभावित क्षेत्र में गया, जगह जगह सरकार के द्वारा लोगों के भोजन की व्यवस्था की जा रही थी, जगह जगह लोगों की जो और आवश्यकता की चीजें थी उनकी आपूर्ति की जा रही थी। कांग्रेस के मित्रों को भी आपदा की घड़ी जनता के साथ खड़ा होना चाहिए था, वो जनता के साथ खड़े नहीं हुए। कोरोना काल में भी वो जनता के खिलाफ नजर आ रहे थे, आज आपदा के समय भी वो जनता से अलग नजर आ रहे थे। इसलिए मैं कांग्रेस के मित्रों से केवल इतना कहूंगा कि इस सरकार की आपदा में कम से कम राजनीतिक रूप से हमें थोड़ा सा अपने आप को अलग करते हुए और जनता के समक्ष खड़े होकर उनकी दुख दर्द में साथ खड़े रहें, ये एक मानवीय पहलू भी है और राजनीतिक दल का सिद्धांत भी होना चाहिए। कांग्रेस के लोग उपवास करें, धरना करें, प्रदर्शन करें, कोई रोक नहीं है, लेकिन आपदा के समय जनता के बीच में रहना चाहिए राजनीतिक दल के रूप में, तो शायद उनको भी कुछ संतोष होगा।
लेकिन मदन कौशिक जी, कांग्रेस का तो कहना है कि वो लगातार जनता के बीच में जा रहे हैं, एक डेलीगेशन उन्होंने भेजा, ये पूरी रिपोर्ट उन्होंने तैयार की, जमीन की हकीकत समझी और फिर आप पर सवाल उठा रहे हैं।
देखिए, मैं आपको बताता हूँ, कांग्रेस कभी भी इन चीजों पर बिलीव नहीं करती है।
जी।
वो कहीं भी नहीं गए, वो केवल और केवल ऐसे स्थानों पर गए जहां बिल्कुल एकदम सुगम था। मुझे बताइए, धारचूला में उनका कौन व्यक्ति गया, उनका कौन व्यक्ति चंपावत में गया, कौन व्यक्ति बागेश्वर में गया, कौन व्यक्ति कहाँ गया? चुग्गम गांव में मैं जब पहुंचे, जब मैं वहां के होके आ चुका था तब वो वहां पहुंचे हैं।
जी,
इसलिए वो सारी राजनीतिक रूप से केवल चुनाव की दृष्टि से काम कर रहे हैं, जनता के लिए काम करने की उनकी भावना नहीं है, वो काम भी नहीं कर रहे हैं। उन्हें आपदा प्रभावित लोगों से कोई लेना देना नहीं है, केवल उनकी दृष्टि चुनाव पर है। इस कारण से ये सारी चीजें सामने आ रही हैं। कहाँ गए वो लोग पिछले 4.75 साल से? कहाँ उन्होंने विधानसभा में प्रभावी ढंग से एक विपक्ष की भूमिका निभाई? कहाँ उन्होंने एक विपक्ष के तौर पर जन समस्याओं को लेकर आंदोलन किया? 4.75 साल कहाँ नजर आए वो प्रदेश की समस्याओं को लेकर? केवल नेतृत्व को लेकर उनकी लड़ाई आज भी है, कल भी थी। कौन नेता बनेगा, कौन नेतृत्व करेगा, अभी सरकार बनने में कितना समय है?
बिल्कुल, और मदन कौशिक जी, आपके ये तमाम सवाल हम कांग्रेस से भी पूछेंगे। बहुत शुक्रिया आपका अपना समय देने के लिए, ABP Ganga से बातचीत करने के लिए।